इस बीच बड़ी अपडेट आप तक पहुंचा रहे हैं, जहां एयर इंडिया की फ्लाइट में तकनीकी गड़बड़ी आई। रूस में फ्लाइट की इमरजेंसी लैंडिंग कराई गई, जहां delhi में सैन फ्रांसिस्को जा रही थी ये flight A one one eight three. K J में सभी दो सौ पच्चीस यात्रियों को उतारा गया, सुरक्षित उनको बाहर उतार लिया गया। साथ ही बताते चले कि उड़ान चालक दल के उन्नीस सदस्यों को भी सुरक्षित बाहर उतार लिया गया, इमरजेंसी लैंडिंग कराई गई है यहाँ पर। आ, साथ ही यात्रियों के लिए दूसरी फ्लाइट का भी इंतजाम किया जा रहा है। इस वक्त की बड़ी खबर आप तक पहुंचा रहे हैं, जहां एयर इंडिया की फ्लाइट में तकनीकी गड़बड़ी आई है। जितने यात्री थे उनको सुरक्षित बाहर निकाला गया, कैबिन क्रू को भी बाहर निकाल लिया गया। फिलहाल रूस में फ्लाइट की ये इमरजेंसी लैंडिंग हुई है। delhi में सैन फ्रांसिस्को जा रही थी ये फ्लाइट, delhi से सैन फ्रांसिस्को, जहां A I one eight three flight थी जिसको इमरजेंसी लैंड कराया गया है। के जी ए में भी सभी जो यात्री थे दो सौ पच्चीस यात्री, उनको सुरक्षित बाहर निकाला गया। उड़ान चालक दल के उन्नीस सदस्यों को भी सुरक्षित बाहर निकाल लिया गया। यात्रियों के लिए दूसरी फ्लाइट का भी इंतजाम किया जा रहा है कि जो डिले हो रहा है या उनको परेशानी हो रही है उनको जल्द से जल्द यहाँ पर जो समाधान है वो किया जाए, उनको दूसरी फ्लाइट अवेलेबल कराई जाए जिससे अगर जो काम पे जा रहे हैं उनको परेशानी ना हो। हमारे साथ एसोसिएट एडिटर प्रदीप कुमार लगातार बने हुए हैं। प्रदीप, क्या कुछ अपडेट मिल पा रही है जहां बताया जा रहा है कि एयर इंडिया की फ्लाइट में तकनीकी गड़बड़ी आई है जिसकी वजह से फ्लाइट को इमरजेंसी लैंडिंग कराई गई है?
देखिए, delhi से सैन फ्रांसिस्को ये एयर इंडिया की फ्लाइट जा रही थी। गुरुवार रात ये रूस के एयरपोर्ट पर उसको उतारा गया है।
जी
क्रास्नोयार्स्क क्राई में इमरजेंसी लैंडिंग कराई गई है। तकनीकी समस्या इसकी बताई गई है। ये फ्लाइट संख्या A I one eight three को यहाँ पर जो क्रास्नोयार्स्क अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है यू एन के एल पर डाइवर्ट कर दिया गया। पिछले तेरह महीनों में एयर इंडिया की जो ये फ्लाइट है, दूसरी फ्लाइट है जब इसकी इमरजेंसी लैंडिंग हुई है, ये कहा जा रहा है। सुरक्षित उतारा गया है। एयर इंडिया की ओर से बयान भी जारी किया गया है जिसमें बताया गया है कि चालक दल और जो यात्री हैं वो सभी सुरक्षित हैं। यात्रियों की सुरक्षा का पूरा ध्यान रखा गया है और किसी तरह की अप्रिय घटना की जानकारी यहाँ पर नहीं है। तो विमान सुरक्षित रूप से उतर गया है। साथ ही एयर इंडिया की ओर से ये भी कहा गया है कि हम संबंधित अधिकारियों के साथ मिलकर काम कर रहे हैं ताकि ये सुनिश्चित किया जा सके कि अगले कदम में बारे में निर्णय लेते हुए यात्रियों का ध्यान रखा जाए। एयर इंडिया में हमारे ग्राहकों और चालक दल की सुरक्षा और भलाई सर्वोच्च प्राथमिकता है। तो ये बयान भी जारी किया गया है। एक महत्वपूर्ण डेवलपमेंट हुआ है।
बिल्कुल
एक बार फिर दर्शकों को बता दें कि जो एयर इंडिया की फ्लाइट सैन फ्रांसिस्को जा रही थी उसको डाइवर्ट किया गया। रूस के अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट पर इसको डाइवर्ट किया गया। कार्गो एरिया में बताया गया कि वहां पर तकनीकी खराब आई थी जिस वजह से इस फ्लाइट को डाइवर्ट किया गया। इसके अलावा इसमें दो सौ पच्चीस यात्री और साथ ही चालक दल के सदस्य शामिल थे, ये बताया जा रहा है। सभी को सुरक्षित यहाँ पर उतारा गया है। एयर इंडिया की ओर से भी बयान जारी किया गया है। कुल मिलाकर अगर देखें दो सौ पच्चीस यात्री और उन्नीस क्रू मेंबर थे। अगर ये ये इमरजेंसी लैंडिंग नहीं की जाती तब अप्रिय परिस्थितियां बन सकती थी और इसीलिए इसको डाइवर्ट किया गया और वहां पर पूरी तरीके से तमाम ख्याल रखा जा रहा है, एयर इंडिया की ओर से कहा गया है।
जी
साथ ही वैकल्पिक उड़ान के लिए अन्य विमान की व्यवस्था की जा रही है, जल्द से जल्द इसकी जानकारी दी जाएगी। ताजा स्थिति का आकलन वो किया जा रहा है, ये बयान में बताया गया है।
बिल्कुल प्रदीप, तमाम जानकारी साझा करने के लिए बहुत शुक्रिया आपका।